Hey guys, I hope you are doing well. I am Arun और आज मैं आपके लिए लाया हूँ सीपीसी के कुछ नोट्स। फ्रेंड्स, ये मैंने जो पोर्शन आप देख रहे हैं स्क्रीन पर, मैंने एक लिस्ट बनाई हुई है सेक्शंस की और नंबर्स की। तो सेक्शन तो एक एड्रेस हो गया बैरेट का कि किस सेक्शन का कौन सा क्लॉज के बारे में बात कर रहा हूँ, और सामने जो नंबर है वो नंबर केवल मैंने वो नोट्स लिखे हैं, वो कीवर्ड्स लिखे हैं जो सिर्फ नंबर से रिलेट करते हैं। फॉर एग्जांपल कहीं पर एक हज़ार रुपये, कहीं पर दो हज़ार, कहीं पर तीन हज़ार, या कहीं पर एक साल दो साल टाइम बताया गया है, या जेल के लिए समय बताया गया है, सिविल प्रिजन ड्यूरेशन बताया गया है, तो उसके लिए मैंने लिखा हुआ है। बाकी सारा नोट्स नहीं है ये। हाँ, प्री पर्पस के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि आप देख रहे हैं एक ही पेज में पूरा नोट्स दिख रहा है। ये सेक्शन बेस का है, आगे वाले पार्ट का है। मैंने इसमें ऑर्डर अभी इंक्लूड नहीं किए हैं, उसके लिए मैं अलग से वीडियो लाऊंगा। फिलहाल ये सेक्शन का ही हम देखते हैं कि कहाँ कहाँ पर कौन कौन सी चीज़ें बताई गई हैं। सपोज दैट आपका कल एग्ज़ाम है और आज आपको रिवाइज़ करना है सीपीसी, या मान लीजिए थोड़ी देर में एक घंटे बाद आपका एग्ज़ाम है, तो आपको केवल दो मिनट लगेगा, आप पूरा ये पेज रिवाइज़ कर पाओगे। लेकिन हाँ, आपकी सीपीसी पढ़ी होनी चाहिए, पहले से तैयार होनी चाहिए पूरी तरह से। फिर आप रिवीजन करना चाहते हो तो फिर ऐस आपके पास इस तरह का नोट्स होना ही चाहिए, क्योंकि आपका बहुत टाइम बचता है और आप सारा कुछ रिवाइज़ कर लेते हो, एक भी नंबर का आपका गलत नहीं होता है। हाँ, सेक्शंस आपको याद होनी चाहिए, वो एक अलग बात है। तो फ्रेंड्स, हम इसके अंदर कंटेंट देख रहे थे। तो पहली जो सेक्शन है वो हमारी बात करती है 25 के 4 की बात। सेक्शन 25 कहती है power of Supreme Court to transfer suits. अब यहाँ पर जो इसका चौथा क्लॉज है वो बात करता है कि अगर किसी पर्सन ने कोई सुप्रीम कोर्ट में एप्लीकेशन किया है किसी सूट्स को ट्रांसफ़र करने का, तो वो एप्लीकेशन अगर सुप्रीम कोर्ट पाता है कि वो फ्रिवलस है, वैक्सेशियस है, मतलब तुच्छ है या तंग करने वाला है, तो सुप्रीम कोर्ट उस पर्सन को जिसने एप्लीकेशन किया हुआ है उसको वहाँ पर टू थाउजेंड रुपीज़ तक के लिए कॉम्पनसेशन देने के लिए कह सकता है। और ये कॉम्पनसेशन सामने वाली पार्टी को दिया जाएगा जो उस एप्लीकेशन को अपोज कर रही थी। तो यहाँ पर 25 के 4 में टू थाउजेंड रुपीज़ का कंपनसेशन है। देन सेक्शन 27 का 1, 27 में हमारा समन बताया गया है, डिफेंडेंट को समन किया जाता है। तो जब यहाँ पर समन करेंगे तो कितने दिन के भीतर हमें समन करना होगा, तो जिस तारीख को हमने सूट को इंस्टीट्यूट किया है उस तारीख से 30 दिन के भीतर हमें समन करना होता है। फिर यहाँ पर ट्वेंटी, अ, थर्टी टू का सी, सेक्शन 32 बात करती है पेनल्टी के लिए, पेनल्टी फॉर डिफ़ॉल्ट। अगर कोर्ट ने किसी व्यक्ति को बुलाया हुआ है, उसके लिए समन निकाला है और वो समन में के हाज-, अ, समन के पालन में नहीं हाजिर हो रहा है, तो कोर्ट यहाँ पर कॉम्पेल कर सकती है, उसको वारंट भी इशू कर सकती है, अरेस्ट वारंट, उसकी प्रॉपर्टी अटैच करा सकती है, सेल करा सकती है, और जो इंपॉर्टेंट चीज़ है उसके ऊपर फ़ाइन भी लगा सकती है। और वो फ़ाइन यहाँ मैंने बताया है 32 के सी में फाइव थाउजेंड रुपीज़ का फ़ाइन लगा सकती है। देन फ्रेंड्स, इंटरेस्ट आता है 34 में। सेक्शन 34 इंटरेस्ट के बारे में, हालांकि सीपीसी में ज़्यादा जगह कहीं पर भी नहीं है, एक ही जगह यहाँ पर है, आपको देखने को मिलेगा। तो सीपीसी का कहीं भी क्वेश्चन आपको आता है तो आपको 6% इंटरेस्ट पर टिक करना है। Then section 35 A, section 35 A बहुत इंपॉर्टेंट है, ये बात करती है compensatory cost in respect of false और वैक्सेशियस क्लेम्स और डिफेंसेस।
कॉम्पनसेटरी कॉस्ट, अब यहाँ पर क्या है, वही आपका क्लेम आपने वैक्सीस से किया था, डिफेंस वगैरह जो आपने लिए फॉल्स किया, तो यहाँ पर कोर्ट क्या करेगा, कोर्ट यहाँ पर ऑर्डर कर सकता है पेमेंट ऑफ अमाउंट के लिए, लेकिन वो पेमेंट ऑफ अमाउंट जो होना चाहिए वो तीन हज़ार रुपये से थ्री थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। तो कॉम्पनसेटरी कॉस्ट जो यहाँ पर है वो थ्री थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि इन्हीं दो तीन सेक्शंस में बहुत कन्फ्यूजन होता है। एक तो दो हज़ार रुपये, फिर पाँच हज़ार रुपये और तीन हज़ार रुपये, ये आपस में ही सारी सेक्शंस हैं और हम भूल जाते हैं कहाँ पर दो हज़ार रुपये हैं, कहाँ पर पाँच हज़ार, तो ये गलती नहीं करनी है। फिर हम देखते हैं सेक्शन फोर्टी सिक्स। सेक्शन 46 बात करता है हमारा परसिप्ट के बारे में। परसिप्ट मतलब आज्ञा पत्र। ये एक तरह से जुडिशल ऑर्डर होता है और इस जुडिशल ऑर्डर के तहत आप इस प्रॉपर्टी को अटैच किया जाता है। तो जो प्रॉपर्टी अटैच की जाती है वो कितने समय तक अटैच रहेगी, तो टू मंथ तक, दो महीने तक प्राइमरीली वो आपका अटैचमेंट का ड्यूरेशन रहता है। फिर इसको बढ़ाया भी जा सकता है, that is another thing. Now 58, section 58 कह रही है हमारे यहाँ पर, अ, जो एग्जीक्यू-, अ, सॉरी, अ, डिटेंशन एंड रिलीज़ के बारे में। डिटेंशन एंड रिलीज़ मतलब निरोध और छोड़ा जाना। तो यहाँ पर सिंपल सा लिखा है, every person detained in civil prison in execution of decree shall be so detained. कब डिटेन किया जाएगा? जहाँ पर जो डिक्री में पेमेंट ऑफ मनी है वो अगर फाइव थाउजेंड रुपीज़ से ज़्यादा है तो आपको थ्री महीने का सिविल प्रिजन हो सकता है। मैक्सिमम यहाँ पर है तीन महीने, तीन महीने से ज़्यादा नहीं होगा, ये बात याद रखने वाली बात है। फिर दूसरा है, अगर पेमेंट ऑफ मनी यहाँ पर बताया गया है टू थाउजेंड से फाइव थाउजेंड, तो हमें सिक्स वीक सिर्फ केवल छः सप्ताह तक ही जेल में रखा जा सकता है, वो भी सिविल प्रिजन में। एंड then अगर दो हज़ार से कम की वैल्यू है वहाँ पर, तो दो हज़ार से कम में कोई भी जेल नहीं होगी। ये बताता है आपका फिफ्टी एट का वन ए। फ्रेंड्स, इसी के बगल में मैंने एक और चीज़ लिखी हुई है, order thirty eight rule four. Order thirty eight rule four यहाँ पर भी सिविल प्रिजन भी बता, ही बताया गया है। बस अंतर यह है कि ऑर्डर थर्टी एट रूल फोर में जो ड्यूरेशन, जो सिविल जेल बताई गई है, वो बताई गई है बिफोर जजमेंट में, कि अगर बिफोर जजमेंट हमें आपको जेल में रखना है सिविल प्रिजन में, तो किस कंडीशन में कब तक रखेंगे। तो अगर हमारी जो वैल्यू ऑफ मनी है वो आपका फिफ्टी रुपीज़ तक है या फिफ्टी रुपीज़ से लेस है, तो हम यहाँ पर सिक्स वीक तक ही आपको सिविल प्रिजन में डाल सकते हैं। और अगर फिफ्टी रुपीज़ से ज़्यादा है तो सिक्स मंथ तक। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर जो मैक्सिमम टाइम बताया गया है आपको सिविल प्रिजन में डालने का, वो है आपका सिक्स मंथ, लेकिन फिफ्टी एट सेक्शन में केवल थ्री मंथ आपका मैक्सिमम टाइम बताया गया है civil prison. Then section fifty five four, section fifty five four जो है हमारी, वो बात करती है यहाँ पर कि आप इंसॉल्वेंट होने के लिए एप्लीकेशन करते हो, तो यहाँ पर जब इंसॉल्वेंट होने के लिए एप्लीकेशन किया जाता है तो कितने समय के भीतर किया जाएगा, तो ये एक महीने के भीतर किया जाता है। And the most important thing, इसका सेक्शन बहुत पूछा जाता है, क्लॉज, कि किस क्लॉज में दिवालिया संबंधित आवेदन किया जाता है, तो सेक्शन 55 का फोर। देन फ्रेंड्स, अगले जो सेक्शन है वो है हमारे यहाँ पर।
Now friends, अगली जो सेक्शन है वो हमारी वो है सेक्शन 60। सेक्शन 60 बात करती है आपका अटैचमेंट के लिए। क्या किसी की सैलरी को अटैच किया जा सकता है किसी डिग्री के एग्जीक्यूशन में? यस, किया जा सकता है। तो ये बहुत लंबी सेक्शन है, लेकिन मैंने केवल कीवर्ड्स यहाँ पर निकाले हुए हैं नंबरिंग वाले। तो सेक्शन 60 का फर्स्ट में यहाँ बताया गया है कि अगर किसी व्यक्ति को कोई डिग्री का एग्जीक्यूशन कराना है और वो डिग्री आपकी मेंटेनेंस की डिग्री से अलग कोई डिग्री है, not for maintenance, तो उस कंडीशंस में जो डिग्री मेंटेनेंस की नहीं है उसको एग्जीक्यूशन कराने के लिए आप उस पर्सन की सैलरी में से पहले 1000 को छोड़ दिया जाएगा और बाद में जितना बचा उसका 2/3 छोड़ दिया जाएगा। इसके अलावा जो भी पैसा बचता है केवल वही पैसा आपका यहाँ पर उसकी सैलरी में से एग्जीक्यूशन ऑफ डिग्री में अटैच किया जाएगा। लेकिन अगर वो डिग्री मेंटेनेंस की डिग्री है तो फिर उसकी सैलरी में से केवल 1/3 ही छोड़ा जाएगा उसके लिए, बाकी 2/3 पूरा का पूरा कोर्ट अटैच कर लेगा। This is very important here. And इसके बाद जो है आपका यहाँ पर एक थोड़ा शून्य करार के बारे में भी बताता है, वो वन ए में, तो ये भी याद रखना, थोड़ा सा आ जाता है कई बार ओटी में। Then section 74, section 74 बात करता है यहाँ पर, अ, रेसिस्टेंस टू एग्जीक्यूशन। आप वहाँ पर निष्पादन हो रहा है किसी डिग्री का और वहाँ पर जो आपका निष्पादन हो रहा है डिग्री का वो उस पर आप प्रतिरोध कर रहे हो, उस पर आप बाधा पहुँचा रहे हो, तो आपको 30 दिन का समय, 30 डेज़ की सिविल प्रिजन आपको हो जाती है। एंड इंपॉर्टेंट थिंग इज़ कि यहाँ पर एक फ़ीमेल को भी आप, अ, डिटेन कर सकते हो। हालांकि कुछ, अ, सेक्शन है जहाँ पर बताया गया कि फीमेल्स को कुछ कंडीशंस में डिटेन नहीं किया जाएगा। Now section 80, section 80 कह रही है यहाँ पर नोटिस के बारे में कि आपको अगर सरकार को सीव करना है तो आपको सीव करने से पहले सरकार को उसकी नोटिस देना होगा इसी संबंधित में, और वो नोटिस होगा 2 महीने का, एटलीस्ट 2 महीने का नोटिस होना चाहिए, इसके बाद में ही आप कुछ कर पाएंगे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आपका आता है सेक्शन 82। सेक्शन 82 जो बात करता है वो करता है आपका एग्जीक्यूशन ऑफ डिक्री के बारे में। तो यहाँ पर सिंपल सी बात है, जो सेक्शन 82 का सेकंड पॉइंट कहता है कि अगर डिक्री की तारीख से 3 मास की अवधि तक उस डिक्री को तुष्ट नहीं किया जाता है तो ही उसके बाद में डिक्री के निष्पादन का आदेश निकाला जाएगा, अदरवाइज नहीं। तो यहाँ इंपॉर्टेंट है 3 मंथ याद रखने वाली बात। Then section 95, very important section, और सबको एक ही बार में याद हो जाएगी। सेक्शन 95 हमारी बात कर रही है कि अगर कंपनसेशन की बात है, यहाँ पर 50,000 रुपीज़ दिया जाता है। कब दिया जाता है, किस कंडीशन में, यहाँ पर बताता है कि अगर आपने किसी व्यक्ति को, अ, फॉल्सली या बिना किसी सफिशिएंट ग्राउंड के अरेस्ट करा दिया, उसकी संपत्ति को अटैच करा दिया, इंजंक्शन ले लिया आपने उसके अगेंस्ट में, तो यहाँ पर कोर्ट आपको कंपनसेशन देने के लिए कह सकता है और वो लिमिट है आपकी 50,000 रुपीज़ तक। वेरी इंपॉर्टेंट, सेक्शन 95 में 50,000 रुपीज़ का कंपनसेशन एक ही जगह यहाँ पर ये बताया गया है। नाउ अब हम आते हैं सेक्शन 96।
Section 96 friends, appeal from original decree, मतलब फर्स्ट अपील के बारे में। तो हालांकि चीज़ें तो यहाँ पर बहुत सारी हैं, लेकिन यहाँ पर टेन थाउजेंड रुपीज़ के बारे में बताया गया है। टेन थाउजेंड रुपीज़ के बारे में यहाँ पर यह है कि अगर स्मॉल कॉस्ट कोर्ट है कोई और उसने यहाँ पर क्या किया है, जो डिक्री दी है वो डिक्री यहाँ पर है, उसका वैल्यू है केवल और केवल टेन थाउजेंड रुपीज़ तक। तो दस हज़ार रुपये तक वहाँ पर उसका डिक्री का वैल्यू है और वो डिक्री दी है स्मॉल कॉस्ट कोर्ट ने, तो उस डिक्री से कोई भी अपील नहीं होगी। हालांकि हो सकती है जब वो विधि का प्रश्न उसमें कुछ हो, that is another thing, question of law है तो ही हो सकती है, अदरवाइज नहीं। तो टेन थाउजेंड रुपीज़ यहाँ पर थोड़ा सा जिक्र उसका आता है। Then section one hundred two, section one hundred two जो है वो बात करती है यहाँ पर सेकंड अपील के बारे में थोड़ा सा, कि कुछ मामलों में सेकंड अपील नहीं होती है। तो कब नहीं होती है? अगर जो आपका डिक्री में जो वहाँ पर वैल्यू बताई गई है आपके मनी की, वो मनी आपका है ट्वेंटी फाइव रुपीज़ सिर्फ। अगर पच्चीस हज़ार रुपये तक है तो कोई भी सेकंड अपील नहीं होती है। हालांकि उसमें कुछ और भी चीज़ें हैं, लेकिन याद रखना वन हंड्रेड टू में twenty five twenty five thousand तक बताया गया है कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड तक कोई भी सेकंड अपील नहीं होती है। देन सेक्शन वन ट्वेंटी थ्री, ये कुछ खास इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी इसमें नंबरिंग आई थी तो मैंने सोचा बता दें आपको। सेक्शन वन ट्वेंटी थ्री यहाँ पर कहता है कि ये कमिटीज़ के बारे में कि अगर कुछ स्टेट्स में रूल कमेटी बनाई जाती है तो उनमें कौन-कौन होगा। तो जब रूल कमेटी बनाई जाती है तो यहाँ पर बताया गया कि डीजे होना चाहिए जो एटलीस्ट डिविजनल जज रहा हो तीन साल तक, तो इसलिए यहाँ पर मैंने थ्री ईयर लिखा हुआ है, तीन साल तक डीजे रहा हो वो, या फिर उसमें और कौन होगा, और उसमें आपके दो लीगल प्रैक्टिशनर होने चाहिए जो, जो कि कोर्ट में एनरोल्ड हों, और एक जज ऑफ ए सिविल कोर्ट जो कि उस हाई कोर्ट के सबॉर्डिनेट होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। इसके बाद फिर आपका है section 135 A, very very important. 135 A कहता है आपका, यहाँ पर एग्जेम्पशंस बताए गए हैं। तो 135 ए बात करता है लेजिस्लेटिव बॉडीज़ के लिए। तो जो मेंबर्स हैं लेजिस्लेटिव बॉडीज़ के, उनको अरेस्ट और डिटेंशन से एग्जेम्प्ट किया गया है अंडर सिविल प्रोसेस। तो यहाँ पर कब नहीं किया जाएगा, तो उनको यहाँ पर एग्जेम्पशन मिलता है आपका 14 डेज़ पहले और 14 डेज़ बाद। 14 डेज़ पहले 14 डेज़ बाद, मतलब यदि वो आपके किसी सम्मेलन में भाग लेने के लिए जा रहे हैं अधिवेशन में, तो उनके लिए क्या किया जाएगा, 40 दिन पहले और 40 दिन बाद उनको कि जो बीच का जो टाइम है आपका, इस बीच उनको अरेस्ट नहीं किया जाएगा। देन फ्रेंड्स लास्ट आपका हमारा यहाँ पर आता है 148। 148 कहता है आपका समय का बढ़ाया जाना, इनलार्जमेंट ऑफ फाइन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट सेक्शन है 148 एंड 148 ए। 148 कहता है इनलार्जमेंट ऑफ टाइम, कि कोर्ट क्या कर सकता है, कोर्ट के पास ये डिस्क्रिशन है कि वो क्या कर सकता है, समय को बढ़ा सकता है कहीं पर भी। जो टोटल पीरियड होगा जितना बढ़ा सकता है समय, वो है सिर्फ 30 डेज़ का, 30 दिन के ज़्यादा समय कोर्ट यहाँ पर नहीं बढ़ा सकता है। And the last is 148 A, ये कहता है कैविएट, सबसे इंपॉर्टेंट है कैविएट। ये हमेशा क्वेश्चन आता ही आता है कि जब कैविएट जो हमारा दायर किया, कैविएट दायर करने का जो अधिकार है वो 148 ए में मिलता है, लेकिन इसका जो ड्यूरेशन है वो कितने समय तक है, तो 148 ए का जो फिफ्थ क्लॉज है वो कहता है कि ये जो कैविएट है ये एक्सपायर हो जाता है आफ्टर 90 डेज़, तो 90 दिन तक ही इसकी ड्यूरेशन है। इसके बाद में कैविएट का जो टाइम है वो ख़त्म हो जाती है। एंड दैट्स इट फ्रेंड्स। यहाँ पर तो मैंने सिर्फ सीपीसी के, मैं ज़्यादा लंबी वीडियो नहीं करना चाह रहा था, फिर भी 12-13 मिनट की वीडियो हो गई है। तो फ्रेंड्स अगली जो वीडियो होगी वहाँ पर हम बात करेंगे ऑर्डर्स में, वो थोड़ा सा 2 पेज में आएगा, काफ़ी लेंदी है सीपीसी, फिर भी मैंने बहुत ही शॉर्ट किया है। अगर आप रिवीजन कर रहे हैं, आपने एक बार सीपीसी को पढ़ा हुआ है, तो आप इस तरह का नोट्स बिल्कुल अपने पास रखिएगा शॉर्ट में, और थोड़ा सा यहाँ पर आप डिटेलिंग लिख सकते हैं उसी लाइन के आगे कि ये जो मैंने 2000 रुपये लिखे हैं, हालांकि मुझे ज़रूरत नहीं है क्योंकि मुझे याद है तो मैं देख लेता हूँ, केवल मुझे नंबरिंग देखना है कि 2000 कहाँ पर है ताकि रिवीजन रिवाइज हो जाए, बाकी मुझे सेक्शन पता है, उसके अंदर का पता है। तो ये केवल रिवीजन पर्पज़ के लिए जब आप एग्ज़ाम देने जा रहे होते हैं। लेकिन हाँ, ये बना के रखिए क्योंकि आप देखेंगे कि आप बहुत ही कम टाइम में, बिल्कुल 2 से 3 मिनट लगेगा, आप पूरा रिवाइज़ कर पाओगे। अदरवाइज़ वैसे सीपीसी खोल के बैठोगे तो बहुत ही टाइम कंज्यूम होता है। तो सेव टाइम और कंपटीशन में <laughs> इसका बहुत ही इंपॉर्टेंस है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, यूज़फुल लगी हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा चैनल को और अपने फ्रेंड्स को शेयर भी करिएगा। और अगर आप कुछ हमें चाहते हैं कि आप किस तरह का नोट्स चाहते हैं, आप हमसे चाहते हैं, तो आप यहाँ पर नीचे कमेंट सेक्शन में लिख डालिएगा और जो भी आप फीडबैक देना चाहते हैं तो आप नीचे लिख सकते हैं। सो फ्रेंड्स, थैंक्स, आज के लिए इतना ही। Thank you all.